तो आज को विडियो में हम बात करेंगे फ्री फूट ग्रेंड स्कीम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बातों को और साथ ही साथ समझेंगे वाइद चेंज़ेंगे फ्री फूट ग्रेंड स्कीम नियूज में क्यों है तो हमारे इंपॉर्टेंट यह हो जाता है समझना कि why the changes have been brought government ने आखिरी change क्यों किया है उसे समझना इसका impact क्या होगा इसका impact खास करके government पर क्या होगा और जो beneficiary है उस पर क्या impact होगा उन सारी बातों को समझना तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले जरा हम समझते हैं कि government ने ये change क्या किया है और क्यों किया है देखिए first of all change क्या किया गया है उसको समझते हैं अभी तक क्या होता था कि इन FSA के जो जितने भी हमारे beneficiary थे उन्हें subsidize amount पर जो food grains थे वो provide कराया जाते थे क्या होता था 3 rupees पर केजी rice provide कराया जाती थी 2 rupees पर केजी wheat provide कराया जाता था 1 rupees पर केजी जो मोटे अनाज वागरा थे वो provide कराया जाते थे ऐसे में government ने क्या किया है कि अब जो subsidize amount पर जो food grain provide कराया जाते थे उसे close करके government ने 5 kg food grain free of cost provide कराना start कर दिया है means अब आपको जितने भी NFSA के beneficiary हैं उन्हें subsidize amount पर food grain provide नहीं कराया जाए गए other hand क्या किया जाएगा उन्हें से most 5 kg food grain free of cost provide करा देंगी तो यह तो बात होगी कि क्या किया गया है change क्यूं किया गया है उसको जरा समझते हैं से कि सबसे important बात क्या है all we know कि during COVID-19 pandemic April 2020 2020 में government of India जिसका नाम था प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना थी इसमें क्या किया गया कि इतने भी NFSA के जो नेशनल फूट सेक्रेटी आक्ट के जितने भी बेनिफिसरी थे उन्हें additional 5 kg food grain provide करा जाता था जिसमें गिहूम और चावलों अगरा सामिल होते थे means पहले तो क्य पर जो food grain provide करा जा रहे वो तो कराया ही रहे अधर एंड क्या हुआ कि आपको free of cost 5 kg extra food grain provide करा जा रहा है ताकि COVID-19 के कारण जितने भी लोगों के जो employment खत्म हो गये या फिर जितने लोगों के अधर source of income थे खत्म हो गये उन्हें food grain की कमी का सामना ना करना पने means कोई भी इंड crisis होने लगी means उनके पास खाने तक की कमी होने लगी इसी को sort out करने के लिए Government of India ने प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना को स्टार्ट किया था जिसे time to time किया गया आगे बढ़ाया गया 2020 से स्टार्ट किया अप्रल 2020 से उसके बाद बढ़ाते बढ़ाते year 2022 तक इसे आगे जारी रखा गया but current scenario में क्या हुआ है कि government ने इस प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना को year 2022 में December 2022 में खत्म कर दिया है close कर दिया है means इसके जो effect थे अब 1st of January से नहीं माने जाएगा means जो free 5 kg food grain provide कराया जाता था इस subsidies amount के अलावा वो अब provide नहीं कराया जाएग इसे जो people हैं वो accept नहीं कर पा रहे हैं तो फर्स्ट रीजन तो आप ऐसे समझे कि जो प्रधान मत्री गरीब कल्यान अन्य योजना है उसे एक तरफ खत्म कर दिया गया था other hand जो free of cost वाला जो चला आ रहा था two years है वो उसका मतलब damage control के तौर पे आप समझे कि government ने 5 kg food grain provide करा है कि जो last two years आप free में provide करा रहा है ते प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के नाम पर food grain उसे अचाने से अगर आप बंद कर देते हैं तो जो लोगों को आप समझे ये mentality होती है क्या कि जो free में मिला आ रहा होता है उसे अचाने से आप बंद कर दिये तो क्या होते ह है कि यहां पर damage control करने कोशिस कर रही है और कोई भी government ऐसा माले जो भी government होगी center मोग कभी भी अपने पैर पर कुलहाडी नहीं वानना चाहेगी इस तरह कैसे कि जो free में चला आ रहा था उसे free में अचाने से बंद कर दिया जाए तो इसी को damage control करने के लिए और 2024 के जो लोग चाट किया गया है 5 kg वाले यह point second point है देखे सबसे important बात क्या है कि जो subsidize हो रहा था इसमें तो अभी तक क्या करते थे government 90% तक bear कर लेती थी 10% ही क्या होता था कि state government वगेरा या जो beneficiary उन्हें provide करना पड़ता था होता क्या था देखे दूसरा point अगर हम बात करे political region समझें जैस इसने भी NFSA के जो National Food Security Act के beneficiary थे उनका जो subsidize amount था वो खुदी bear कर लेते थे मैं जो हमने discuss किया 3 रूपीज, 2 रूपीज, 1 रूपीज वाला concept यह भी क्या करते थे वो अपने state government अपने पैसे से bear कर लेते थे और जो beneficiary थे उन्हें free of cost provide कर आ जेते थे सारी चीजों को मैं जितन Central Government क्या क्या था? Central Government तो भाई 90% पैसा bear कर रही है क्योंकि जितना भी subsidize amount पे आप समझे कि कहीं पे भी अगर आपको 3 रूपीज में rice मिल जा रहा है, 1 kg, 2 रूपीज में 1 kg wheat मिल जा रहा है, means पूरी तरह से subsidize है, 90% से ज्यादा क्या है Central Government subsidy दे रही थे और जो credit था वो कौन ल पूरा का पूरा कैसे मिल जाएगा, अब मिल जाएगा Central Government को, ये भी एक दूसरा कारण है, इस तरह के जो start किया गया है 5 kg fruit grain वाला free system, ये भी एक दूसरा कारण है, अब जरा समझते हैं हम कि इस Central के decision से impact क्या होगा, पहले तो ये समझते हैं कि Government पर क्या impact होगा, other hand समझेंग तो other hand क्या किया, कि जो political मामला था, जहाँ पर credit वाला game चल रहा था, वहाँ पर भी credit जो state government ले ले रही थी, उसे अब credit शटा के सीधे है, पूरा का पूरा से credit call ले लेगा, Central Government ले लेगी, means overall क्या है, win-win situation किस के लिए है, Central Government के लिए है, कैसे है जर उसको आप समझते हैं, impact की बात कर रहे हैं, तो अगर हम Central Government पर impact की बात करते हैं, तो अभी तक क्या हो रहा था, कि जब तक पधान मंतरी गरिब कल्याण अन्योजना श्टार्ट नहीं किया गया था, उसके पिसे में, means before COVID-19 के अगर हम बात करते हैं, तो according to government of data, NFSA पर जो NFSA चल रहा था, उस पे government around 2 lakh कर रुपीज खर्च कर रही थी, ऐसे में, जब ये प्रधान मंतरी जो गरीब कल्याण अन्योजना है, जो प्रधान मंतरी गरीब कल्याण अन्योजना के हम बात कर रहे हैं, इसे start किया गया, तो government पर जो 2 lakh करोड था, वो डबल हो गया, means आप समझे कि extra 2 lakh करोड रुपीज जो रही थी, ऐसे में, जब प्रधान मंतरी गरीब कल्याण अन्योजना को बंद कर दिया गया, means जो ये 2 lakh करोड एक्स्ट्रा बेर कर रही थी, government, ये तो minus हो गया, other hand क्या हुआ, कभी तक क्या होता था, 90% तो payment हम करी रहे थे, सुट सेक्रिटी के नाम पर, जो सबसीडी के नाम पर, ऐसे में, जो 10% बच जाता था, इसे भी अब क्या कर रहे है, government खुदी बेर कर लेगी, और क्या होगा, around 15,000 से लेकर, 16,000 करोड एक्स्ट्रा खर्च करना पड़ेगा, 2 lakh करोड तो खर्च करी रहे हैं, एक्स्ट्रा क्या हुआ, 15,000 करोड या 16,000 करोड जो एक्स्ट्रा बच गया, दूसरा क्या हुआ, स्रिफ एक्स्ट्रा 2 lakh करोड खर्च करी रहे थे, प्लस एक्स्ट्रा क्या हुआ, 15 से 16,000 जो एक्स्ट्रा बेर करना पड़ेगा, वो एक्स्ट्रा खर्च करके 15,000 या 16,000 करोड जो एक्स्ट्रा बेर करना पड़ेगा, यहां पर उसे एक्स् तो यह तो बात हो गई कि बहुत ज्यादा प्रॉफिट होने वाला है और जैसा कि टू लाक करोड से भी होई जाएगी अल्रडी दे रहे थे और 90 परसंट रहे तो 10 परसंट और एक्ट्रा दे के क्रेडिट भी ले ले लेंगे दोनों ये लेबल पर फैदा हो रहा है एकनोमिक उसपे क्या इंपक्ट पड़ेगा उसको समझते हैं अभी तक क्या होता था कि फ्री में मिलता था अधर हैंड क्या होता था यहाँ पर जो सब्सिडार्य आमाउंट पर जो food grain मिलते थे वहाँ पर भी food grain खरी लेते थे कहीं कहीं state में तो free में मिल जाता था means overall उनके पास जो food grain का number होता था ये ज़्यादा होता था मालने ये 15 kg हो ये 20 kg हो ये होता था ऐसे scenario में क्या हुआ कि ये जो 5 kg है ये भी close हो गया और ये subsidize amount पर जो मिलता था ये तो खतम हुआ हुआ सिर्फ क्या मिला 5 kg food grain वह भी free के तौर पर मालने ये free मिल रहा है बट क्या मिल रहा है सिर्फ 5 kg मिल रहा है means अगर extra food grain की जरूत पड़ती है आप आसानी से समझ सकते हैं किसी भी family के लिए अगर 3 लोगों की family भी है तो सिर्फ 5 kg food grain से तो आहा काम चलेगा नहीं पुरे महिने का रासन तो चलने वाला नहीं है ऐसे में क्या हुआ आप जो beneficiary हैं उन्हें market price पर market से क्या करना पड़ेगा extra food grain खरीदना पड़ेगा तो जो experts है उनका मानना है कि भाई यह decision जिसे government of India नहीं लिया है means government के लिए क्या हो रहा win-win situation हो गई बट जो beneficiary हैं उनके लिए negative impact डलेगा तो हो सकता है आने वाले दिनों में इसका खमियाजा government को भूगतना पड़े impact हो तो देखने वाली बात होगी कि 24 collection में क्या होगा बट scenario क्या 2023 में क्या होगा कि जितने भी जो beneficiary है ने पर से के उन पर negative impact डलने वाला है इस decision से तो ओप आपको यह video समझ में आया होगा thanks for watching